ये जो CP plus के ezykam सीरीज के वाईफाई कैमरे हैं, चाहे वो 2 मेगापिक्सल हो, 3 मेगापिक्सल हो, चाहे 4 मेगापिक्सल हो, इन सभी कैमरेज में Memory Card लगाने का तरीका बिल्कुल सेम है। और इनमें Memory Card लगाने के लिए इसकी ये जो बॉल है, इस सेंटर वाली बॉल को कम्प्लीटली ऊपर की तरफ यूँ रोटेट करना है और रोटेट करने के बाद इसके नीचे एक स्लॉट दिखेगा जो कि माइक्रो SD Card का स्लॉट है। और इसमें Memory Card लगाने के लिए जो Memory Card है वो इस तरीके से रोटेट करना है और ये जो गोल्डन वाली लाइंस हैं ये ऊपर की तरफ होनी चाहिए और ये लाइंस को ऊपर की तरफ करने के बाद इस स्लॉट के अंदर इस तरीके से डालना है और डालने के बाद पूरा अंदर इंसर्ट कर देना है। और ये पूरा इंसर्ट करने के बाद आप देखेंगे कि ये Memory Card इसके अंदर पूरी तरह इंस्टॉल हो गए हैं और अब आप इसको रेगुलरली यूज़ कर सकते हैं और इस Memory Card के अंदर इसकी रिकॉर्डिंग भी सेव कर सकते हैं। CP Plus का ये वाला जो कैमरा है E35A, ये 128GB के Memory Card के अंदर 15 दिन तक की रिकॉर्डिंग को सेव कर सकता है।